नमस्कार साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel PRIYAM TUTORIALS पर। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कल से हमने Uttar Pradesh GK की एक सीरीज़ स्टार्ट की है, जहां पर पर डे शाम को सात बजे हम एक सेशन अपलोड करते हैं, जिसमें उत्तर प्रदेश की कंप्लीट GK को हम 35 चैप्टर्स में डिवाइड करके उसको डीपली एनालाइज करके आप तक पहुंचा रहे हैं। आने वाले एग्ज़ाम्स हैं आपके, यूपी के बहुत सारे एग्ज़ाम्स आपके आने वाले हैं, जैसे आर ओ ए आर ओ का exam, UP police constable exam, और भी एग्ज़ाम आएंगे जैसे UP triple S C, UP triple S C के बेसिस पर Junior Assistant, VDO, BDO, BEO। तो इन सभी एग्ज़ाम्स में जो यूपी की GK है उससे काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो ये सेशंस जो हैं ये आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होने वाले हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा लें, क्योंकि हम सिर्फ UP GK नहीं डिस्कस करेंगे, हम यहाँ पर CURRENT AFFAIRS के सेशन भी लेके आते हैं। उसके साथ साथ हम जनरल साइंस के सेशन भी लाइनअप में रखे हुए हैं। तो कहीं ना कहीं आपको बहुत सारी चीज़ें एक ही प्लेटफॉर्म पर मिलने जा रही हैं। तो जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा लें ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम से मिल जाए। चलिए, कल हमने लेक्चर वन में देखा था उत्तर प्रदेश का बेसिक इन्फॉर्मेशन, उत्तर प्रदेश के बेसिक इन्फॉर्मेशन पर हमने डिस्कशन किया था, साथ में कुछ काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन डिस्कस किए थे। आज हम शुरू करने जा रहे हैं लेक्चर टू, सेशन नंबर टू, जहां पर हम Ancient History of UP यानी कि उत्तर प्रदेश का प्राचीन इतिहास, इसके ऊपर बात करेंगे। इस जो हमारा चैप्टर होगा Ancient History of UP, इसे हमने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है। आज हम डिस्कस करेंगे पार्ट वन और कल डिस्कस करेंगे पार्ट टू। तो देर ना करते हुए हम शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। From which one of the following sites mother goddess statue made up of bone has been found in upper Palaeolithic age, यानी कि निम्नलिखित में से किस स्थल से ऊपरी पुरापाषाण युग में हड्डी से बनी मातृ देवी की मूर्ति मिली है। क्वेश्चन ये प्रीवियस ईयर में पूछा गया है उत्तर प्रदेश के एग्जाम्स में। निम्नलिखित में से किस स्थल से ऊपरी पुरापाषाण युग में हड्डी से बनी मातृ देवी की मूर्ति मिली है? ऑप्शंस हैं गोदावरी वैली इन महाराष्ट्र, महाराष्ट्र की बात ही नहीं करेंगे भाई, यूपी का GK है तो आपको साफ साफ दिख रहा होगा यहाँ पे एक ही ऑप्शन है जहाँ पे यूपी आ रहा है, बेलन वैली इन यूपी। तो इसका सही उत्तर यही है, बेलन वैली इन उत्तर प्रदेश। चलिए अब इसके हम एक्सप्लेनेशन को देखते हैं, इसके बारे में जानते हैं कि ये आखिर क्या, ये चर्चा हम करते हैं इसके ऊपर कि ये है क्या। तो देखिए, उत्तर प्रदेश के प्रयागराज, प्रयागराज जो कि पहले इलाहाबाद था, अब उसे प्रयागराज के नाम से जानते हैं। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज की बेलन घाटी में पाई गई नक्काशीदार और पॉलिश की गई हड्डी की वस्तु को माँ देवी के रूप में वर्णित किया गया है। The carved and polished bone object found in the Belan Valley Prayagraj Uttar Pradesh has been described as a mother goddess. और the statue mother goddess made of bones along with a stone equipment has been obtained from the Lohanda Lohanda Nala region of the Belan valley Prayagraj Uttar Pradesh. पत्थर के उपकरण सहित हड्डियों से बनी देवी माँ की मूर्ति बेलन घाटी प्रयागराज उत्तर प्रदेश के लोहंडा नाला क्षेत्र से प्राप्त हुई। यानी कि एक हड्डियों की एक ऑब्जेक्ट पाया गया जिसको हमने क्या नाम दिया है, जिसको कि मदर गॉडेस का नाम दिया गया। तो इसका सही उत्तर है option B Belan valley in Uttar Pradesh. अगला question, from where three human skeletons in a single grave were recovered, यानी कि एक ही कब्र में, एक ही कब्र के अंदर तीन मानव कंकाल कहाँ से बरामद किए गए? Previous year question, previous year में पेपर में क्वेश्चन पूछा गया है कि एक ही कब्र में तीन मानव कंकाल कहाँ से बरामद किए गए। ऑप्शंस हैं महादहा, दमदमा, सराय नहर राय और लंगनाज। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी दमदमा। चलिए इसके बारे में जानते हैं। दमदमा एक मध्य पाषाणकालीन स्थल है जो कि उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ जिले में आता है और इसकी जो खुदाई है वो 1982 से लेकर 1987 के बीच इलाहाबाद विश्वविद्यालय द्वारा की गई थी और इस खुदाई के दौरान कुल मिलाकर 41 41 मानव कब्रें मिली थी, जिसमें से एक कब्र ऐसी थी जिसमें कि तीन तीन कंकाल मिले थे, यानी कि उसमें तीन लोगों को दफनाया गया था। तो जो ये क्वेश्चन पूछा गया है कि तीन एक ही कब्र में तीन मानव कंकाल कहाँ से बरामद किए गए, तो इसका सही उत्तर क्या हुआ? एक ही कब्र में तीन मानव कंकाल दमदमा, जो कि एक मीजोलिथिक साइट है प्रतापगढ़ डिस्ट्रिक्ट में, वहाँ से बरामद किए गए। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि दमदमा साइट का जो खुदाई है वो किसने की थी? आंसर रहेगा इलाहाबाद यूनिवर्सिटी ने। कब से कब के बीच में? 1982 से 1987 के बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि दमदमा की जो खुदाई हुई है उसमें कितनी कब्रें मिली थी, तो टोटल 41 कब्र वहाँ पर मिली थी, जिसमें से कुछ कब्र सिंगल थी, यानी कि सिंगल बॉडी पाई गई थी उनमें सिंगल कंकाल। चार कब्र ऐसी थी जहाँ पर दो दो कंकाल पाए गए थे और एक कब्र ऐसी थी जिसमें तीन मानव कंकाल पाए गए थे। तो एक ही क्वेश्चन से हमको चार पांच आंसर यहाँ पर, मतलब सिर्फ क्वेश्चन एक है कहने को, लेकिन यहाँ से आपको चार पांच क्वेश्चन अलग अलग आप यहाँ से निकाल सकते हैं। अगला question, the Harappan civilization site Mandi is situated in which present district of Uttar Pradesh? Harappa सभ्यता स्थल मंडी उत्तर प्रदेश के किस वर्तमान जिले में स्थित है? ऑप्शंस आपके सामने है मुजफ्फरनगर, बुलंदशहर, उन्नाव, शामली। तो इस प्रश्न का जो उत्तर होगा वो होगा सही उत्तर ऑप्शन ए मुजफ्फरनगर।
मंडी क्या है? मंडी भारत के उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर ज़िले का एक गांव है जो कि दिल्ली से उत्तर पूर्व में 200 किलोमीटर पर स्थित है। अब बात करें कि इसमें इसको हम डिस्कस क्यों कर रहे हैं। एक्चुअली सिंधु घाटी हड़प्पा सभ्यता के अवशेष मंडी गांव मुजफ्फरनगर से मिले हैं। तो प्रश्न में आपसे पूछा गया था कि Harappan civilization site Mandi is situated in which present district of Uttar Pradesh. Harappa सभ्यता स्थल मंडी उत्तर प्रदेश के किस वर्तमान जिले में स्थित है? इसका आंसर हुआ मुजफ्फरनगर। फिर इसकी लोकेशन क्या है? इसकी लोकेशन है दिल्ली से 200 किलोमीटर नॉर्थ ईस्ट में। ठीक है, अगला question, eastern boundary of the Harappa culture is indicated by which of the following. Harappa संस्कृति की पूर्वी सीमा निम्नलिखित में से किससे संकेतित होती है? ऑप्शन है हुलास, बड़गांव, कैराना, आलमगीरपुर। इस प्रश्न का उत्तर है ऑप्शन डी आलमगीरपुर। तो the eastern boundary of the Harappan civilization was till Alamgirpur, मतलब हड़प्पा सभ्यता की पूर्वी सीमा आलमगीरपुर तक थी। यह हिंडौन नदी के तट पर स्थित है। आलमगीरपुर की खोज सबसे पहले भारत सेवक समाज ने की थी और इसकी खुदाई 1958 में वाई डी शर्मा के निर्देशन में की गई थी। क्वेश्चन एक है, आप वहां से चार अलग अलग क्वेश्चन निकाल सकते हैं। पहला, eastern most boundary of Harappa civilization क्या है? आलमगीरपुर। दूसरा, किस नदी के तट पर स्थित है? हिंडौन नदी के तट पर स्थित है। ये इसकी डिस्कवरी किसने की थी? इसकी डिस्कवरी भारत सेवक समाज ने की थी। इसकी खुदाई कब और किसने करवाई थी? तो इसकी खुदाई उन्नीस सौ अट्ठावन में वाई डी शर्मा के निर्देशन में हुई थी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, how many Mahajanapadas were located in present day of Uttar Pradesh among the oldest sixteen Mahajanapadas of India. यानी कि भारत के सबसे पुराने सोलह महाजनपदों जनपदों में से वर्तमान उत्तर प्रदेश में कितने महाजनपद स्थित थे? समझ में आ रहा है क्वेश्चन? क्वेश्चन ये है कि ऑल ओवर इंडिया की बात करें तो वहाँ पर सोलह महाजनपद थे, जिसमें से जो आज का यूपी है, आज का उत्तर प्रदेश है, उसके अंदर उस समय के कितने महाजनपद इस यूपी के अंदर आते हैं, लाई करते हैं। ऑप्शंस हैं नाइन, एट, सिक्स या सेवन। सही उत्तर होगा ऑप्शन बी एट। तो according to Buddhist literature and Jain literature the northern India was divided into sixteen Mahajanapadas. बौद्ध साहित्य और जैन साहित्य के अनुसार उत्तरी भारत को सोलह महाजनपद में विभाजित किया गया था, जिसमें से केवल आठ महाजनपद ऐसे हैं जो कि उत्तर प्रदेश में आते थे। और उनके नाम क्या हैं? उनके नाम है कुरु, पांचाल, शूरसेन, वत्स, कौशल, मल, काशी और चेदी।
उनके नाम क्या है? कुरु, पांचाल, शूरसेन, वत्स, कौशल, मल्ल, काशी और चेदी। ठीक है, तो कुल मिला के कितने महाजनपद हैं जो यूपी में आते हैं? वो है आठ। अगला क्वेश्चन देखेंगे, Which was the capital of which was the capital of Surasena Mahajanapada? यानी कि सूरसेना महाजनपद की राजधानी कौन सी थी? कौशाम्बी, कंपलिया कंपिल्या, मथुरा और अहिचत्र। सही उत्तर होगा option C Mathura. Option C Mathura. तो the capital of Shurasena Mahajanapada was Mathura. Shurasena Mahajanapada is one of the sixteen Mahajanapadas of ancient India. Today it is located in the Braj, the region around Mathura in Uttar Pradesh. यानी कि जो शूरसेना महाजनपद है उसकी राजधानी थी मथुरा, और जो शूरसेना महाजनपद है वो एंशिएंट इंडिया के सोलह महाजनपदों में से एक है। प्लस अगर आज के टाइम की बात करेंगे तो आज यह है उत्तर प्रदेश में मथुरा के आसपास के क्षेत्र जिसको ब्रज कहा जाता है वहाँ स्थित है। अगला question, the twenty third Tirthankara Parshvanath was born in which district of Uttar Pradesh? तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ का जन्म उत्तर प्रदेश के किस जिले में हुआ था? ऑप्शंस हैं मथुरा, अयोध्या, श्रावस्ती, वाराणसी। सही उत्तर होगा इसका ऑप्शन डी वाराणसी। तो पार्श्वनाथ क्या थे? पार्श्वनाथ जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर थे और अकॉर्डिंग टू जैन टेक्स्ट यानी कि जैन ग्रंथ के अनुसार उनका जन्म वाराणसी में हुआ था। उनके जो अनुयायी हैं उनको निर्ग्रंथ कहा जाता था। तो आपके पास यहाँ से तीन फैक्ट मिले। पहला फैक्ट कि जो पार्श्वनाथ थे वो जैनों के, जैन धर्म के कौन से तीर्थंकर हैं? तेईसवें नंबर के तीर्थंकर हैं। दूसरा, जो पार्श्वनाथ हैं उनका जन्म कहाँ हुआ था? उनका जन्म बनारस में हुआ था। तीसरा, जो उनके जो फॉलोअर्स थे, जो अनुयायी थे, उनको क्या कहा जाता था? उनको निर्ग्रंथ कहा जाता था। ठीक है, next question, where was the Mahaparinirvana of Mahatma Buddha took place? यानी कि महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ था? ऑप्शंस हैं लुम्बिनी, काशी, श्रावस्ती, कुशीनगर। सही उत्तर होगा ऑप्शन डी कुशीनगर। तो in four eighty three BC Buddha obtained Mahaparinirvana in Kushinagar Uttar Pradesh. यानी कि चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में बुद्ध ने कुशीनगर उत्तर प्रदेश में महापरिनिर्वाण प्राप्त किया, मतलब शरीर को त्यागना। Eight stupas eight stupas were built on the bone remains of Buddha after nirvana.
Out of which eight stupas, four are located in Uttar Pradesh. Buddha के निर्वाण के बाद उनके अस्थि अवशेषों पर आठ स्तूप बनाए गए और आठ में से चार स्तूप उत्तर प्रदेश में स्थित हैं। ठीक है, तो यहाँ से भी आपको दो तीन फैक्ट मिलेंगे। पहला, जो महापरिनिर्वाण है गौतम बुद्ध जी का, वो कब हुआ? वो 483 बीसी में हुआ। कहाँ हुआ? कुशीनगर उत्तर प्रदेश में हुआ। फिर उनके जो हड्डियों के अवशेष थे उनके ऊपर कितने स्तूप बनाए गए? आठ बनाए गए। उसमें से कितने यूपी में लोकेटेड हैं? उसमें से चार उत्तर प्रदेश में लोकेटेड हैं। अगला question, where in Uttar Pradesh the Buddha give his first sermon and laid the foundation of his work. यानी कि उत्तर प्रदेश में बुद्ध ने पहला अपना पहला उपदेश कहाँ दिया और अपने कार्य की नींव कहाँ रखी? ऑप्शंस आपके सामने हैं, कुशीनगर, सारनाथ, श्रावस्ती या सनकस्सा। सही उत्तर है option B, Sarnath. Buddha delivered his first sermon and laid the foundation of his work in Sarnath, which is known as Dharma Chakra Pravartan, which is called as Dharmachakra Pravartan. Buddha ने अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिया और अपने कार्य की नींव रखी, जिसे धर्मचक्र प्रवर्तन के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन, कुशीनारा, जिसको कि आज के टाइम पे कुशीनगर कहते हैं, वो किसकी राजधानी थी? Kushinara, Kushinagar was the capital of whom? Options हैं साकास, लिचन्स, भगोस, मलास। सही उत्तर होगा option D, Mallas. The capital of Mahajanapada Malla was Kushinagar and Pava and the area of extension was Kushinagar. मतलब महाजनपद मल्ल की राजधानी कुशीनगर और पावा थी और विलुप्त होने का क्षेत्र क्या था? कुशीनगर था। अगला question, which of the following inscriptions give the information about the two Ashwamedha Yagya perform by the king Pushyamitra Shunga? निम्नलिखित में से कौन सा शिलालेख राजा पुष्यमित्र शुंग द्वारा किए गए दो अश्वमेध यज्ञों के बारे में जानकारी देता है? मार्क करके रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शंस हैं Sarnath inscription, Besnagar inscription, Ayodhya inscription, Hathi Gumpha inscription. तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, अयोध्या इंस्क्रिप्शन। क्या होगा सही उत्तर? Option C, Ayodhya inscription. The Shunga dynasty was established by Pushyamitra Shunga in 185 BC. Shunga राजवंश की स्थापना पुष्यमित्र शुंग ने एक सौ पिचासी ईसा पूर्व में की थी और शुंग राज्य की, शुंग वंश की जो कैपिटल थी वो थी विदिशा। विदिशा कहाँ पर है? विदिशा मध्य प्रदेश में है। और जो अयोध्या इंस्क्रिप्शन है वो अयोध्या शिलालेख से राजा पुष्यमित्र शुंग द्वारा किए गए दो अश्वमेध यज्ञों की जानकारी मिलती है। मतलब the Ayodhya inscription gives the information about the two Ashwamedha Yagya performed by the king Pushyamitra Shunga. ठीक है, दो तीन चीज़ें आपको जानकारी मिली। पहली जानकारी आपको मिली कि जो शुंग डायनेस्टी है, शुंग राजवंश है, उसकी स्थापना किसने की? पुष्यमित्र शुंग ने। कब की? एक सौ पिचासी ईसा पूर्व में की। फिर शुंग डायनेस्टी या शुंग राजवंश की राजधानी क्या थी? विदिशा थी, जो कि मध्य प्रदेश में है। तीसरा कि जो अयोध्या इंस्क्रिप्शन है, अयोध्या शिलालेख है, वहाँ से हमें राजा पुष्यमित्र शुंग द्वारा किए गए दो अश्वमेध यज्ञों की जानकारी मिलती है। अगला question, Buddha is depicted on the coins of whom? किसके सिक्कों पर, किसके सिक्कों पर बुद्ध का चित्रण है? किसके सिक्कों पर महात्मा बुद्ध का चित्रण है? ऑप्शन है वीमा कडफाइसिस, कनिष्का, नहपाद, बुद्धगुप्त। सही आंसर होगा कनिष्क, ऑप्शन बी। तो coin of Kanishka depicts the Buddha on the back. Kanishka का जो सिक्का है उसके पीछे वाले भाग पर यानी कि पीठ पर बुद्ध को दर्शाया गया है और उस पर लिखा गया है बोडो, B O double D O, जिसको जो कि ग्रीक वर्ड है जिसका कि आ, मतलब होता है बुद्ध। इसमें ग्रीक अक्षरों में बोडो लिखा है, इसका मतलब क्या होता है? बुद्ध। तो सही उत्तर था ऑप्शन बी कनिष्क। अगला question, who was the expounder of yoga philosophy? योग दर्शन के प्रतिपादक कौन है? योग दर्शन के प्रतिपादक कौन है? बहुत सिंपल क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर में पूछा गया है, लेकिन सिंपल क्वेश्चन है। ऑप्शन देख के आप बता देंगे कि इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए पतंजलि, योगा पतंजलि। ठीक है, next, Patanjali was the priest of two Ashwamedha Yagya perform by Pushyamitra Shunga. Extra information आपको दी जा रही है, पतंजलि पुष्यमित्र शुंग द्वारा कराए गए दो अश्वमेध यज्ञों के पुरोहित थे और वे योग दर्शन के प्रतिपादक भी थे। He was the expounder of yoga philosophy. तो आपसे यहाँ पर दो चीज़ों की जानकारी मिली आपको। पहला तो कि योगा फिलोसफी के एक्सपाउंडर कौन है, यानी कि प्रतिपादक कौन है, वो पतंजलि हैं। और साथ में ये भी पता चला कि जो दो अश्वमेध यज्ञ कराए गए थे पुष्यमित्र शुंग द्वारा, उन उसमें जो पुरोहित थे वो पतंजलि ही थे। अगला question, before Kannauj what was the capital of Harshvardhan? Kannauj से पहले हर्षवर्धन की राजधानी क्या थी? ऑप्शंस हैं श्रावस्ती, कुशीनगर, कौशाम्बी, थानेश्वर। सही उत्तर option D Thaneshwar. The founder of Vardhan dynasty was Pushyabhuti. The most capable ruler of this dynasty was Harshvardhan. He made Kannauj the capital of this dynasty in place of Thaneshwar. तीन चीज़ों की जानकारी दी गई आपको। पहला, वर्धन वंश का संस्थापक कौन था? पुष्यभूति थे। दूसरा, the most capable ruler of this dynasty was Harshvardhan. इस वंश का सबसे योग्य शासक कौन था? हर्षवर्धन था। तीसरा, थानेश्वर के स्थान पर कन्नौज को इस राजवंश की राजधानी किसने बनाया? किसने बनाया? हर्षवर्धन ने।
ठीक है, तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who was the first Gupta ruler who issued coins? सिक्के जारी करने वाला प्रथम गुप्त शासक कौन था? Chandragupta first, Chandragupta second second, Srigupta या समुद्रगुप्त? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, चंद्रगुप्त फर्स्ट। देखिए सिक्कों की बात की गई है, सोने के सिक्के चांदी के सिक्के की बात नहीं की जा रही है, कंफ्यूज मत होइएगा। यहाँ पे सीधे सिक्कों की बात की है तो सिक्कों की जो आ, प्रथम गुप्त शासक जिन्होंने सिक्के जारी किए थे वो कौन थे? चंद्रगुप्त फर्स्ट थे। The first Gupta ruler to issue coins was Chandragupta first. सिक्के जारी करने वाला पहला गुप्त शासक चंद्रगुप्त प्रथम था। Chandragupta first was the founder of Gupta empire and ruled from around 320 to 335 CE ईसा ईस्वी। चंद्रगुप्त प्रथम गुप्त साम्राज्य का संस्थापक था और उसने लगभग 320 से 335 ईस्वी तक शासन किया था। तो इसका सही उत्तर हुआ ऑप्शन ए, चंद्रगुप्त प्रथम, चंद्रगुप्त फर्स्ट। अगला question, which among of the following centres of Uttar Pradesh is not related to Indus valley civilization? Uttar Pradesh के निम्नलिखित में से कौन से केंद्र सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित नहीं हैं? ऑप्शंस आपको चार दिए गए हैं यहाँ पे, कालीबंगन, लोथल, आलमगीरपुर और हुलास। बताते चलें कि इसमें जो थर्ड और फोर्थ हैं, आलमगीरपुर और हुलास, ये यूपी के अंदर आते हैं और कालीबंगन और लोथल यूपी के अंदर नहीं आते हैं। तो ऑप्शंस में देखें, पहले ऑप्शन में one two three and four, यानी कि चारों में से कोई नहीं है यूपी में, ये कहा जा रहा है। ऑप्शन टू में कहा जा रहा है कि फर्स्ट और सेकंड यूपी में है। ऑप्शन थर्ड में कहा जा रहा है मतलब यूपी में नहीं है। ऑप्शन थर्ड में कहा जा रहा है कि सेकंड और थर्ड यूपी में नहीं है। ऑप्शन फोर्थ में कहा जा रहा है कि थर्ड और फोर्थ यूपी में नहीं है। तो थर्ड और फोर्थ यूपी में हैं, फर्स्ट और सेकंड यूपी में नहीं है, मतलब कालीबंगन और लोथल यूपी में नहीं है। तो ऑप्शन बी जहाँ पे कहा गया फर्स्ट एंड सेकंड, वो उसका करेक्ट आंसर होगा। Option B will be the correct answer, B. तो from the given sites only Alamgirpur and Hulas are from Uttar Pradesh. दिए गए स्थलों में से केवल आलमगीरपुर और हुलास उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश से हैं। ठीक है, यहाँ पे हमारे क्वेश्चंस एंड हो रहे हैं, लेकिन हमने कुछ महत्वपूर्ण जानकारी, महत्वपूर्ण तथ्य आपके लिए संभाल के रखे हुए हैं जो हम अब आगे डिस्कस करने जा रहे हैं। तो ये हम देखते हैं timeline of ancient dynasties. Magadha empire की बात करें तो ये छः सौ चौरासी बीसी से लेकर तीन सौ बीस बीसी के बीच में था। मौर्यन एम्पायर तीन सौ बाईस बीसी से लेकर one eighty seven BC. Shunga dynasty एक सौ पिचासी बीसी से अठहत्तर बीसी। कन्वा डायनेस्टी पचहत्तर बीसी से तीस बीसी।
Kushana dynasty 90 AD से लेकर 100 AD, Shaka dynasty around 78 AD, Gupta dynasty 319 AD से लेकर 543 एडी, वर्धन डायनेस्टी 550 एडी से लेकर 647 एडी और गुजर प्रतिहार डायनेस्टी मिड एट्थ से लेकर एलेवेंथ सेंचुरी एडी और चंडेला एंड गढ़वाला डायनेस्टी नाइन्थ से लेकर थर्टीन सेंचुरी एडी। बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिएगा। और अगर स्क्रीनशॉट आप नहीं लेना चाह रहे हैं तो, तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक होगा, वहाँ से आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। नेक्स्ट, छोटे छोटे फैक्ट्स आपके लिए लेके आए हैं, देखते हैं। In ancient times Uttar Pradesh is known as Madhya Desh. पुराने टाइम में यानी कि प्राचीन समय में उत्तर प्रदेश को मध्य देश कहा जाता था। अगला, the evidences of Mesolithic age has been found from Sarai Nahar Rai, Pratapgarh district of Uttar Pradesh. फिर the evidences of Chalcolithic culture has been found from Meerut and Saharanpur. Then Punjab and Sindh region has also been called as Saptasandhav due to region of seven rivers. Punjab और सिंध रीजन में सात नदियों का है, वहाँ पे सात नदियाँ पाई जाती हैं, तो इसलिए उसको कहा जाता था Saptasandhav. Next, Uttar Pradesh is known as the Palna of Buddha region और cradle of Buddhism. Uttar Pradesh is known as Palna of Buddha region, यानी कि बुद्ध रीजन का पालना, या कहते हैं cradle of Buddhism. Important point है, मार्क करके रखिएगा। Ashoka's inscriptions from of Topra and Meerut were shifted to Firoz Shah Tughlaq. Next, Mathura was the centre of trade and culture during Kushan period और Gupta period is also referred to as classic age और golden age of ancient India. ये क्वेश्चन आपसे कई बार पूछा गया है, गुप्ता पीरियड को किस नाम से जानते हैं, क्लासिक एज से, क्लासिकल एज या फिर golden age of ancient India. ठीक है, इसके साथ ही हमारा आज का सेशन समाप्त हो रहा है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस किए गए हैं। ये पार्ट फर्स्ट था चैप्टर टू का, कल हम देखेंगे चैप्टर टू का पार्ट सेकंड, जहां पर हम कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस जो एग्जाम में आ, आएंगे, आ सकते हैं, वो डिस्कस करेंगे। उम्मीद है आपको सेशन पसंद आ रहा होगा। सेशन अगर पसंद आया है तो आप इसको लाइक करें, शेयर करें और साथ में बेल आइकन दबा के सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको आने वाली वीडियोज़ की जानकारी समय से मिल जाए। Thank you, thank you for watching.